आपने मुझे बोलने का आउशर दिया अद्रक्ष महदे मैं आज अपने संसदी छेतर सीधी के एक आवश्चक विशय पर सदन में ये बात रखना चाहती हूँ आपके माध्यम से रखना चाहती हूँ अद्रक्ष महदे और मैं चाहती हूँ कि मान्नी रेल मंत्वी जी तक अद्रक्ष महदे गती दी महदे मेरे संसीछेतर के हजारों बेरोजगारों ने इस परियोजना के भाग रीवा से सिंग्रॉली तक में तक के लिए जमीने सिर्फ और इस आस में ली कि हमारे पुरुजों का सपना पूरा होगा और कहीं कहीं उन्हें भी रोजगार मिल मेरे रोजगार नहीं मिलेगा अद्धक्ज मौदे परन्तू मेरे बार बार आग्रह करने पर माननी मंत्री जी के निर्देशन में रेले वोट के अध्धक्ज के द्वारा एक पत्र लिखा गया 17 12 2019 को इस पत्र के मादम से मुझे सूचित किया गया कि इस आदेश में 11 11 2019 इस आ है उन्हें रोजगार दिया जाए माननी अध्धक्ज मौदे मैं अवगत कराना चाहती हूं कि पश्चिम मध्य रेल ध्वारा 25 2020 को एक पत्र जारी किया गया और इसमें कहा गया कि रोजगार के सम्मन में जिनका आवेधन 11 11 2019 के पूर प्राप्त नहीं हुआ है उनके भूम 11 11 2019 के पूर अध्गहित हुई है पनत उन्होंने आवेधन 11 11 2019 के पश्चात दिया है मोदे मैं सदन के मादम से आपके मादम से मानने मंत्री जी तक इतना ही बात पहुचाना चाहती हूं कि 11 11 2019 के पूर जिन भू सौम्यों की भूम ललित पू सिंग्रॉली रेल प्रेहित की गई है उन्हें रोजगार प्रदान करने की कृपा की जाए।